Hello everyone and once again a very warm and hearty welcome to the another video of Destination Success. I hope आप सब फिट एंड फाइन होंगे। तो आज की जो ये वीडियो है ये चैप्टर नंबर थ्री है हिस्ट्री की बुक थर्ड का, जो कि सेकंड टर्म में आपका आने वाला है। तो इस वीडियो में मैं आपको इसकी पूरी कंप्लीट एक्सप्लेनेशन डिटेल में मैं करवाने वाली हूँ नोट्स के साथ। तो ये जो नोट्स हैं ये हैंड रिटन नोट्स हैं, जो भी आपकी अलग-अलग साइट्स पर, अलग-अलग बुक्स में, अलग-अलग सपोर्ट मटेरियल में, जितने भी मटेरियल मेरे को मिला, सब में से जो इम्पोर्टेंट था मैंने वो उस वीडियो में ये डाल दिया है। तो बेसिकली इसके बाहर से कोई भी टॉपिक आपके पेपर में नहीं आएगा। इस वीडियो के बाद मैं एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो भी अपलोड कर दूंगी, तो stay tuned on my channel for all the new videos. अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें ताकि न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाए। तो स्टार्ट करते हैं हमारा थर्ड चैप्टर। तो चैप्टर का नाम है आपका विद्रोही और राज, कि किस तरीके से जो, जैसे कि हम सबको पता है कि पहले का जो ज़माना था, मतलब पुराना जो टाइम था, जब भारत आज़ाद नहीं हुआ था, तो उस टाइम पर हमारे देश पे अंग्रेज़ों का राज था। तो उस टाइम पे क्या होता था, उनको हम कहते थे विद्रोही। मतलब अंग्रेज़ों के खिलाफ जिन भी लोगों ने विद्रोह करा और अभियान चलाए वो सारे हमारे विद्रोही थे। और राज मतलब किस तरीके से राज जो था वो हमारे भारत पे किया जाता था। तो सबसे पहले क्या हुआ कि 10 मई 1857 में, ये आपको डेट दी हुई है और ईयर दिया हुआ है जो आपको याद रखना है, कि 10 मई 1857 में दोपहर के टाइम मेरठ छावनी में सिपाहियों ने विद्रोह कर दिया। मतलब इस दिन क्या हुआ कि मेरठ छावनी जगह है जहाँ पर सिपाहियों ने क्या करा, विद्रोह करना शुरू कर दिया। विद्रोह मीन्स एक तरीके से आंदोलन चलाना जो था शुरू कर दिया अंग्रेज़ों के खिलाफ। इसकी शुरुआत भारतीय सैनिक से बनी पैदल सेना से हुई थी। शुरुआत कहाँ से हुई इसकी? भारतीय सैनिक की जो पैदल बनी हुई टुकड़ी थी, मतलब जो पैदल चलते थे ना, जिनके पास कोई घोड़े हाथी या ऐसी कुछ सवारी नहीं थी जिन पर वो चल सके, वो पैदल चलते थे। तो ऐसी सेना ने क्या करा, इसकी शुरुआत वहाँ पर कर दी थी। जल्दी ही इसमें घुड़सवार फौज भी शामिल हो गई और यह पूरे शहर में फैल गया। जब पैदल सैनिकों ने, जब जो सैनिक पैदल चल रहे थे उन्होंने इसकी शुरुआत करी, तो कुछ टाइम बाद क्या हुआ, जो घुड़सवार फौज थी, मतलब ऐसी फौज जिनके पास घोड़े थे सवारी करने के लिए, वो भी इसमें शामिल हो गए और इस हिंसा को या फिर इस विद्रोह को एक बड़े पैमाने पर इन लोगों ने चलाना शुरू कर दिया। शहर और आसपास के लोग सिपाहियों के साथ जुड़ गए। अब जब लोगों ने आसपास के जो नॉर्मल लोग होते हैं, जो निवासी होते हैं एक स्थान के, उन्होंने देखा कि सैनिक जो है वो तरह तरह के सैनिक इस विद्रोह में हिस्सा ले रहे हैं। तो लोगों ने क्या करा, इस विद्रोह को और बड़े पैमाने पे करने के लिए और अंग्रेज़ों से लड़ने के लिए लोग भी इसमें शामिल हो गए, चाहे वो शहर के हों चाहे गांव के हों, जो भी आसपास का क्षेत्र था सारा मेरठ छावनी का, सारे के सारे लोग यहाँ पर जुड़ गए सिपाहियों के साथ। सिपाहियों ने शस्त्रागार पर कब्जा कर लिया। अभी शस्त्रागार क्या होता है, हथियार और गोला बारूद, गोला बारूद जो होता है ना, उसको रखने की जो जगह होती है उसको हम शस्त्रागार कहते हैं। जैसे कि जो घोड़े के रख, जहाँ हम घोड़े रखते हैं उसको क्या कहते हैं, हम अस्तबल कहते हैं। ऐसे जहाँ हम हथियार रखते हैं, गोला बारूद रखते हैं या कोई भी शस्त्र रखते हैं तो उसको हम कहते हैं शस्त्रागार। तो सिपाहियों ने सबसे पहले क्या करा, शस्त्रागार पर हमला किया।
अब देखो, जो भी हमला हुआ था ना, वो काफ़ी प्लान्ड था। मतलब अगर हम कोई भी लड़ाई करते हैं ना, सबसे पहले हम प्लानिंग करते हैं कि हाँ भाई हम यहाँ जाएँगे, इतने बंदे लेकर जाएँगे और इसको मारेंगे। ऐसी प्लानिंग करते हैं। सेम चीज़ यहाँ पर सिपाहियों ने करी। बिल्कुल एक प्लानिंग के साथ इस विद्रोह को उन्होंने अंजाम दिया। तो सबसे पहले उन्होंने क्या करा, शस्त्रागार पर हमला किया। अब देखो, तुम्हें यहाँ से खुद से ही पता चल सकता है कि शस्त्रागार पर हमला करने का इनका मकसद क्या था, ताकि शस्त्र इनको मिल जाए। लड़ने के लिए शस्त्र भी चाहिए होंगे। अब ऐसा है नहीं ना कि मुक्के मार के लड़ाई कर लेंगे, तो वो तो हो नहीं सकता, तो शस्त्र चाहिए होंगे। तो शस्त्र के लिए उन्होंने क्या करा, शस्त्रागार पर हमला कर दिया। इसके बाद उन्होंने अंग्रेज़ों पर निशाना साधा और उनके बंगले साजो सामान को तहस नहस करके जला दिया। अब इन्होंने शस्त्रागार पर हमला करने के जितने भी शस्त्र मिले इन्होंने सबको इकट्ठा करा और उसके बाद ये कहाँ पर गए, अंग्रेज़ों के घर गए। जितनी भी जगह थी अंग्रेज़ों की, चाहे वो उनके घर थे, चाहे वो उनके बंगले थे, उनका जो भी साजो सामान था, जितना भी सारा सामान था, सबको उन्होंने जलाकर तहस नहस वहाँ पर कर दिया ताकि अंग्रेज़ों की कोई भी चीज़ हमारे भारत में ना रह सके। रिकॉर्ड, दफ्तर, अदालत, जेल, डाकखाने, सरकारी खजाने जैसी सरकारी इमारतों को भी लूट कर तबाह कर दिया। अब लूटने का इनका यहाँ मकसद क्या था? डाकू तो थे नहीं कोई, सिपाही ही थे। इन्होंने ये चीज़ लूटी क्यों? इनका लूटने का ये मकसद था क्योंकि इनको ये लगता था कि जो अंग्रेज़ हैं उन्होंने हमसे लूटा है, हमारे भारतीय लोगों से लूटा है। तो उन्होंने क्या करा, जो चीज़ अंग्रेज़ों ने हमसे लूटी थी, भारतीयों से लूटी थी, इन्होंने वही चीज़ अंग्रेज़ों से दोबारा लूट ली ताकि भारतीय लोगों को वही चीज़ दोबारा मिल जाए। इसके बाद क्या हुआ कि अंधेरा होते ही सिपाहियों का एक जत्था घोड़े पर सवार होकर दिल्ली की तरफ चले गया। अब देखो, ये शुरुआत हुई कहाँ से थी? मेरठ छावनी से, मतलब उत्तर प्रदेश में मेरठ है, वहाँ से इस चीज़ की शुरुआत हुई थी और वहाँ से लेकर इन्होंने कहाँ इसको अंजाम दिया, अगला दिल्ली में। वहाँ से ये कहाँ पर आए, दिल्ली में। दिल्ली में आने का इनका एक खास मकसद था। यहाँ जत्था 11 मई को सुबह लाल किले की फाटक पर पहुँच गया। 11 मई की जो सुबह थी वो कहाँ पर पहुँच गए, लाल किले के फाटक पर। दिल्ली के अमीर लोगों पर भी इन लोगों ने क्या किया, हमला किया और उनको भी लूट लिया। मतलब दिल्ली में भी जितने अंग्रेज़ थे और अंग्रेज़ों से रिलेटेड जितने भी लोग थे ना, सबको इन, इन लोगों ने लूट लिया और उन पर हमला कर दिया। दिल्ली अंग्रेज़ों के नियंत्रण से बाहर जा चुकी थी क्योंकि उन्होंने दिल्ली पे कब्जा कर लिया था, दिल्ली के जितने भी अंग्रेज़ थे सबको मार दिया था और उन पे हमला करके उनको लूट लिया था। तो दिल्ली जो थी ना बेसिकली वो अंग्रेज़ों से आज़ाद उस टाइम पे हो चुकी थी। इन सिपाहियों की मांग थी कि बादशाह उन्हें आशीर्वाद दे तथा उनके विद्रोह में तथा उनके विद्रोह को वैधता मिले। जब इन्होंने दिल्ली पर हमला करा और वहाँ पर जो लोग अंग्रेज़ थे उन पर हमला करा, तो उस टाइम पर जो बहादुर शाह ज़फ़र था ना, वो वहाँ का बादशाह था दिल्ली का। तो उसने उन लोगों ने, सिपाहियों ने क्या करा, बहादुर शाह ज़फ़र को उन लोगों ने बोला कि आप जो है हमें अपना आशीर्वाद दो और हमारे, ताकि हमारे विद्रोह को वैधता मिले, ताकि हमारा विद्रोह जो है वो सही साबित हो जाए, कोई ये ना कह पाए कि विद्रोह गलत है।
तो कि बहादुर शाह ज़फ़र कहता है एक अच्छा खासा नेता था अच्छा खासा बादशाह था। तो उनका आशीर्वाद मिलने से क्या होता है, इनके विद्रोह को एक पॉजिटिव, एक सकारात्मक तरीका मिल जाता है कि हाँ ये चीज़ सकारात्मक है, ये चीज़ सही है। तो इसीलिए इन लोगों ने क्या करा, उसकी मदद मांगी। अब बहादुर शाह ज़फ़र ने क्या देखा? बहादुर शाह ज़फ़र ने देखा कि जब इतने सारे सैनिक हैं, ये पैदल हैं या घुड़सवार पे हैं और लोग भी शामिल हैं इनके साथ तो अगर बहादुर शाह ज़फ़र इस टाइम पे इन लोगों को मना करता वैधता देने से या फिर अपना साथ देने से तो ये बहादुर शाह ज़फ़र को भी मार सकते थे। तो इसीलिए उसने क्या करा, उसके पास कोई चारा नहीं बचा और उसने क्या करा, विद्रोहियों का या फिर जो सिपाही थे उनका साथ देने के लिए हामी भर दी। अब ये जो विद्रोह था, ये एक तरीके से मुगल बादशाह के नाम पर चलाया जाने लगा कि मतलब अब लोगों ने क्या कहना शुरू कर दिया कि ये सिपाही नहीं चला रहे हैं, ये मुगल बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र जो है वो ये विद्रोह चला रहा है किसके खिलाफ? अंग्रेज़ों के खिलाफ। तो ये था आपका मेरठ से दिल्ली तक का सफ़र जो विद्रोहियों ने या सिपाहियों ने तय किया था अंग्रेज़ों के खिलाफ। नेक्स्ट आता है आपका विद्रोह का ढर्रा, कि जो ढर्रा मतलब होता है पैटर्न, कि किस तरीके से जो विद्रोह था वो चलाया गया था, क्या-क्या उसका पैटर्न था और क्या चीज़ किसके बाद करी गई थी। अब जैसे कि हमने ऊपर पढ़ा, हमने देखा इन लोगों ने क्या करा, सबसे पहले जो शस्त्रागार था उस पर हमला करा, उसके बाद इन लोगों ने अंग्रेज़ों को लूटा, उनके जो भी दफ्तर थे, इमारतें थी, उन लोगों को लूटा, सारे सामान को तहस नहस कर दिया। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें ना प्लान्ड थी, इन लोगों ने प्लानिंग करके सब कुछ करा था। तो उसी प्लानिंग को हम कहते हैं विद्रोह का ढर्रा। तो सबसे पहले इन्होंने क्या करा, जैसे जैसे विद्रोह की खबर एक शहर से दूसरे शहर तक पहुंचती गई, वैसे वैसे सिपाही क्या करते थे, जो हथियार थे वो उठाते गए। लोगों ने क्या करा, चाहे वो पैदल सिपाही हों, चाहे वो घुड़सवार घुड़सवार सिपाही हों, चाहे वो ना, आम नागरिक हो, सबने क्या करा, सबने मिलजुल कर एक दूसरे को देखकर ही विद्रोह में शामिल होना शुरू कर दिया और विद्रोह जो था वो एक बड़े पैमाने पर फैल गया। विद्रोह के फैलने से क्या हुआ, विशेष संकेत के साथ कार्यवाही शुरू की गई। कुछ विशेष संकेत जो थे वो एक जगह से दूसरी जगह पर दिए जाते थे, जिसके बाद जो था कार्यवाही शुरू की जाती थी विद्रोह की। मतलब संकेत देना मीन्स एक तरीके से इशारा करना कि हमने अपना काम कर दिया, तुम भी अपना काम शुरू कर दो। हम कहते हैं ना व्हाट्सएप पे कॉल करके कहते हैं कि देखो भैया लड़ाई हो गई है, तू भी आ जा, या फिर नॉर्मल कॉल करके कहते हैं देखो लड़ाई हो गई यहाँ पर आ जा। तो यही चीज़ यहाँ पर भी हुई कि इन लोगों ने क्या करा, एक स्थान से दूसरे स्थान पर खबर पहुंचाई और वहां पर भी जो विद्रोह था वो शुरू कर दिया गया। कई जगह पर तोप के गोले दागे गए और बिगुल बजाकर संकेत दिया गया। ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कई बार क्वेश्चन पूछा भी है सीबीएसई ने कि किस तरीके से या क्या-क्या चीज़ें थी जो संकेत के तौर पर यूज़ करी जाती थी विद्रोह के समय पर। तो कई जगह पर जो तोप के गोले थे वो दाग कर संकेत देते थे कि हाँ भाई तोप का गोला चला दिया, अब तुम भी विद्रोह जो है वो स्टार्ट कर दो। या फिर बिगुल बजाकर, बिगुल क्या होता है एक तरीके से लंबी सी कुछ बांसुरी और या जो आपकी वो फ्लूट टाइप जो होती है ना, उसको बिगुल कहते हैं। तो वो बिगुल बजाकर संकेत दिया जाता था कि हाँ हमने विद्रोह शुरू कर दिया है, तुम भी अपना विद्रोह वहाँ पर शुरू कर दो, या फिर दूसरे स्थान पर लोगों को बताने के लिए कि हम आ रहे हैं या फिर विद्रोह चालू कर दो। तो ये चीज़ें करी जाती थी उस टाइम पे, क्योंकि उस टाइम पे कोई फ़ोन वगैरह तो ऐसी चीज़ थी नहीं ना, तो लोग ऐसे ही साइन यूज़ करते थे दूसरी जगह पर संदेश पहुँचाने के लिए।
उसके बाद संदेश पहुँचाने के बाद क्या होता था, सबसे पहले कब्जा किस पे करा था उन लोगों ने, शस्त्रागार पर करा था, ताकि जो शस्त्र हैं वो उनको लूट सकें और वो निशस्त्र ना हो, बेसिकली निहत्थे ना हो। फिर सरकारी दफ्तर लूटे गए। शस्त्रागार के बाद क्या लूटा उन लोगों ने, सरकारी दफ्तर लूटे। सरकारी दफ्तर लूटने के बाद जो भी जेल थी, सरकारी खजाने थे, रिकॉर्ड रूम, बंगले, जो भी अंग्रेज़ों का सामान था ना, बेसिकली हर चीज़ को उन लोगों ने लूट लिया और उस पर हमला कर दिया। इसके बाद सारे रिकॉर्ड जला दिए ताकि कोई भी रिकॉर्ड सरकार के पास या अंग्रेज़ों के पास ना रह जाए, इसलिए इन लोगों ने क्या करा, सारे रिकॉर्ड जला दिए ताकि कोई सबूत ना बच जाए बेसिकली। इसके बाद अंग्रेज़ तथा अंग्रेज़ों से संबंधित हर चीज़ पर निशाना, कि जो भी अंग्रेज़ थे या जो भी अंग्रेज़ों से संबंधित चीज़ें थी, हर चीज़ को इन्होंने निशाना बनाना शुरू कर दिया। अब देखो, अगर हम लड़ाई करते हैं किसी से तो हम भी तो ऐसे करते हैं ना कि अगर वो एक लड़का है उसको हम मारने जा रहे हैं, अगर वो हाथ नहीं आया तो उसके बेस्ट फ्रेंड हाथ आ गए तो उसको मार देते हैं। तो सेम चीज़ उन लोगों ने यहाँ पर करी, अंग्रेज़ हाथ नहीं आए तो अंग्रेज़ों से संबंधित जो भी चीज़ हाथ में आई इन लोगों ने उसको अपना निशाना बना दिया। उसके बाद अब जब इन लोगों ने देखा कि अंग्रेज़ों से अगर हमें जीतना है ना तो हमारे देश में एकता होनी चाहिए, जितने भी धर्म है ना सबको एक साथ इन लोगों ने करने की कोशिश करी ताकि सारे धर्म एक साथ मिल जाएं, एकजुट हो जाएं और जो अंग्रेज़ों के खिलाफ जो विद्रोह है वो और स्ट्रांग हो जाए, ताकतवर हो जाए। तो इसके लिए इन लोगों ने क्या करा, हिंदी, फारसी, उर्दू तीनों भाषाओं में जो अपील थी वो जारी करी कि हर भाषा में अपील जारी करके हर धर्म के लोगों को इन्वाइट करा कि तुम आओ और इस विद्रोह में हिस्सा लो। इस अपील जारी करने से हुआ क्या कि जो विद्रोह था वो एक बहुत बड़े पैमाने पर फैल गया। और इसके बाद क्या हुआ, ब्रिटिश शासक जो था उसने ये लाइन बोली थी कि ब्रिटिश शासन जो है एक ताश के किले की तरह बिखर गया है। एक ब्रिटिश शासन द्वारा ये लाइन क्यों बोली गई, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कई बार आपके पेपर में आता है। डायरेक्टली आपको ये लाइन लिख के दे देते हैं और पूछते हैं कि इसकी व्याख्या करिए या उसने ऐसा क्यों कहा। तो इसने ऐसा क्यों कहा था ब्रिटिश शासन ने? ब्रिटिश शासक ने ये बात ऐसी इसीलिए कही थी क्योंकि जब विद्रोह एक बहुत बड़े पैमाने पर फैल गया तो लोगों ने क्या करा, अंग्रेज़ों से संबंधित हर चीज़ को निशाना बनाना शुरू करा, उनकी हर चीज़ तबाह कर दी। तो अंग्रेज़ों के पास अपनी जान बचाने के लिए यहाँ से जाने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं बचा था। तो इसीलिए उन लोगों ने ये बात कही कि जो ब्रिटिश शासन है वो ताश के किले की तरह बिखर गया है, ब्रिटिशर्स के पास अब कुछ भी नहीं बचा। उसके बाद आता है हमारा नेक्स्ट टॉपिक, संचार के माध्यम, कि किस किस तरीके से जो विद्रोह था उस टाइम पर लोग संचार करते थे, मतलब अपने जो विचार हैं एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचाते थे या फिर किसी और इंसान को बताते थे। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बोला है कि उस टाइम पे मोबाइल फ़ोन, कंप्यूटर, लैपटॉप ये सब चीज़ें तो थी नहीं, ना ही उस टाइम पे चिट्ठी विट्ठी लिखने का कुछ इतना सिस्टम था कि इतने में तो चिट्ठी लिखेंगे, इतनी चिट्ठी पहुँचेगी, इतने में तो बंदा मर जाएगा। तो इसलिए क्या करते थे, कुछ उनकी चीज़ें थी, कुछ उनके अपने स्पेशल संकेत थे जो दिया करते थे अपने संचार को कट करने के लिए या फिर अपनी बातों को दूसरे तक पहुंचाने के लिए।
अलग अलग स्थान पर विद्रोह का ढर्रा समान था, इससे एक बात साबित हो जाती है कि विद्रोह नियोजित था। मतलब जैसे कि हमने देखा ऊपर कि हर चीज़ जो थी वो प्लान्ड थी। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप उन लोगों ने चीज़ें करी और स्टेप बाय स्टेप लोग जो थे वो इसमें इंक्लूड होते गए। तो इस बात से एक चीज़ तो पक्की हो जाती है कि जो विद्रोह इन लोगों ने करा वो क्या था, वो नियोजित था, प्लान था। प्लानिंग कहीं ना कहीं इन लोगों ने पहले से पहले करके रखी थी। विभिन्न छावनियों के सिपाही के बीच अच्छा संचार बना हुआ था। मतलब जो अलग अलग छावनी के सिपाही थे ना, छावनी होती है कि अलग अलग जगह अलग अलग जगह के जो सिपाही थे ना, उनके बीच में एक अच्छा संबंध था, एक अच्छा संचार था। ये बात प्रूव कैसे होती है कि जब सातवीं अवध इरेगुलर कैलवेरी, ये नाम है जो आपकी सैनिक टुकड़ी होती है ना, उसके नाम दिए जाते हैं अलग अलग तो ये सैनिक टुकड़ी का नाम है। इन लोगों ने क्या करा, मई की शुरुआत में कारतूस के इस्तेमाल से मना कर दिया। ये जो टुकड़ी थी, इन लोगों ने क्या करा, जो अंग्रेज़ कारतूस चलवाते थे ना, इस टुकड़ी में चाहे कोई हिंदू हो, चाहे कोई मुसलमान हो, सबने ही मना कर दिया कि हम कारतूस जो है वो नहीं चलाएँगे। उन्होंने 48 नोटिस इन्वेंट्री में लिखा, ये नोटिस इन्वेंट्री इन्फेंट्री क्या है, एक तरीके का जो नोटिस है, जो लिखा जाता है, एक पुलिस लाइन में या फिर आर्मी लाइन में जो आप कहते हो ना, उसमें ये नोटिस लिखे जाते हैं। हमें अपने धर्म की रक्षा के लिए ये फैसला लिया है। और उन लोगों ने रीज़न क्या दिया ये चलाने का कि मतलब हम नहीं चलाएँगे, इसका रीज़न क्या दिया कि हमने अपनी धर्म की रक्षा करनी है, इसलिए हमने फैसला लिया है कि हम ये कारतूस जो है वो नहीं चलाएँगे। तो ये हुआ क्या, ये एक जगह के सैनिक ने बोला, वो एक जगह के सैनिक से क्या हुआ कि ये बात अलग अलग सैनिकों में फैल गई और अलग अलग सैनिकों में फैली तो हर एक सैनिक ने ये बात बोलनी शुरू कर दी कि हम ये नहीं चलाएँगे, क्यों? क्योंकि हमें अपने धर्म की रक्षा करनी है। तो इस बात से ये चीज़ प्रूफ होती है कि क्यों ये बात फैली कैसे, कहीं ना कहीं संचार होगा, कहीं ना कहीं किस तरीके से वो अपनी बात दूसरों को बता रहे हैं तभी पता चल रही है सबको। तो इससे ये बात प्रूफ होती है कि जो भी अलग अलग छावनी के सिपाही थे ना, उनके बीच में संचार कहीं ना कहीं बना हुआ था, उनकी जो बातें थी वो कहीं ना कहीं एक जगह से दूसरी जगह पर जा रही थी। और 48 नोटिस इन्वेंट्री के हुक्म का इंतज़ार कर रहे हैं। मतलब इन लोगों ने नोटिस लिखने के बाद क्या करा, जो अलग दूसरी इन्फेंट्री थी उसके हुक्म का इंतज़ार करा कि वो लोग क्या कहते हैं इस बारे में, ठीक है। तो इन सब चीज़ों से हमें पता चलता है कि संचार जो था वो एक तरीके से वहाँ पर था, बातें जो थी वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुँच रही थी। अगला टॉपिक आपका आता है योजनाएँ कैसी बनाई गई या फिर योजनाकार कौन था। योजनाकार मतलब प्लानर, कि प्लानिंग कैसे करी गई और प्लानिंग करने वाला इंसान कौन था। अब ऊपर हमने पढ़ा कि प्लानिंग थी, कहीं ना कहीं वो चीज़ हमने देख ली, पर वो प्लानिंग करी किसने, कोई इंसान होगा उसने करी होगी, तो उसी के बारे में ये टॉपिक है। विद्रोह के दौरान अवध मिलिट्री पुलिस के कैप्टन हियरसे की सुरक्षा का जिम्मा भारतीय सिपाहियों पर था। मतलब जब विद्रोह चल रहा था तो उस टाइम पर जो अंग्रेज थे हमारे देश में, उन्होंने क्या करा, कैप्टन हियरसे नाम का एक कैप्टन था जो पुलिस की मिलिट्री का हेड था एक तरीके से, उसकी सुरक्षा का जिम्मा इन लोगों ने किसको दे दिया, भारतीय सैनिकों को दे दिया कि तुम्हारी जिम्मेदारी है, तुम इसकी सुरक्षा करोगे कि कोई भी इंसान इसको चोट ना पहुंचा दे।
जहाँ कैप्टन हियरसे की तैनाती थी, वहाँ पर 41 नेटिव इन्फेंट्री की तैनाती थी। मतलब जहाँ पर एक कैप्टन हियरसे जो था वो तैनात था एक तरीके से कैप्टन के तौर पर, वहाँ पर 41 नेटिव इन्फेंट्री की तैनाती थी। ये नेटिव इन्फेंट्री क्या है एक तरीके से जो आर्मी होती है या फिर जो पुलिस वाले होते हैं, जो मिलिट्री होती है बेसिकली, उनका जो ग्रुप होता है या जैसे संगठन होता है उसको हम नेटिव इन्फेंट्री के नाम से जानते हैं और उसी का नंबर ये 41 यहाँ पर दिया हुआ है। तो बेसिकली कहने का मतलब क्या है कि जहाँ पर ये 41 नेटिव इन्फेंट्री थी वहाँ पर कौन था? कैप्टन हियरसे था। और इसकी सुरक्षा की ज़िम्मेदारी किस पे थी? इन्हीं लोगों पर थी, भारतीय लोगों पर इन लोगों ने दे दी कि ताकि वो लोग उसको अच्छे सुरक्षा दे पाए। इन्फेंट्री की दलील थी कि क्योंकि वह अपने तमाम गोरे सैनिकों को जड़ से खत्म कर चुके हैं, इसलिए अवध मिलिट्री का फ़र्ज़ बनता था कि वह कैप्टन हियरसे को भी मौत की नींद सुला दें या उसे गिरफ़्तार कर लें और मिलिट्री पुलिस दोनों ही दलीलों को खारिज कर दिया। अब जो इन्फेंट्री थी, अलग अलग जो इन्फेंट्रीज बनी हुई होती है मिलिट्री में, उन लोगों ने क्या करा, उन लोगों ने ये बात बोली कि क्योंकि हर एक जो गोरे सैनिक थे या फिर जो गोरे अंग्रेज़ थे, अंग्रेज़ बेसिकली कहेंगे इनको हम, जो अंग्रेज़ थे उन लोगों ने क्या करा, हर एक अंग्रेज़ अफसर को जड़ से ख़त्म कर दिया, मतलब मार दिया। तो इसीलिए अवध मिलिट्री ने बोला कि अवध मिलिट्री का भी फ़र्ज़ बनता है कि जो ये कैप्टन हियरसे जिसकी सुरक्षा का जिम्मा भारतीय सैनिकों को दे दिया गया है, वो इसको भी मौत की नींद सुला दें। पर जो मिलिट्री पुलिस थी उसने क्या करा, इसकी दलीलों को खारिज कर दिया कि नहीं, हम ऐसा नहीं कर सकते। तो एक तरीके से हुआ क्या कि जो अवध मिलिट्री थी और जो भी ये इन्फेंट्रीज थी, इनके बीच में छिड़ गई लड़ाई कि उन्होंने बोला कि तुम इसे ख़त्म कर दो और मिलिट्री वालों ने बोला कि नहीं, हम ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि इसकी सुरक्षा का जिम्मा किस पर है, हम पर है। तो मामला हल करने के लिए रेजिमेंट के देसी अफसरों की पंचायत बुलाई गई। देसी अफसर मतलब जो भारतीय अफसर थे उनकी एक पंचायत बुलाई गई इस मामले को हल करने के लिए। पंचायत जो थी वो रात को कानपुर सिपाहियों की लाइनों में जुड़ती थी और सिपाही लाइनों में रहते थे और जीवन शैली एक जैसी उनकी थी। मतलब जो भी ये कानपुर के सिपाही थे, जो सिपाही सिपाही लाइन क्या होती है बेसिकली, जैसे पुलिस लाइन होती है जहाँ पर सारे पुलिस वाले रहते हैं एक साथ, ऐसी ही सिपाही लाइन होती है जहाँ पर सारे सिपाही जो होते हैं वो एक साथ रहते हैं। तो ये जो सा, सारे सिपाही थे वो एक साथ रहते थे, इनकी जीवन शैली एक जैसी थी, इनका रहने सहने का तरीका एक जैसा था, तो इनकी थोड़ी सोच भी एक दूसरे से मिलती थी। तो इन लोगों ने क्या करा, एक पंचायत बुलाई रात को, कहाँ पर, कानपुर में। क्यों बुलाई? इस मसले को हल करने के लिए। सिपाही ने अपने विरोध के कर्ता धर्ता खुद थे, मतलब जो सिपाही थे वो अपने विरोध के कर्ता धर्ता खुद थे। ये जो योजनाएँ बनाई, ये जो प्लानिंग करी, जो विद्रोह करा, वो सब किसने करा, सिपाहियों ने करा, अपने दम पर करा। तो बेसिकली कर्ता धर्ता कौन था, सिपाही खुद थे। उसके बाद आते हैं आपके नेता और अनुयायी, कि किस तरीके से जो नेता थे वो थे हमारे देश में और उनके अनुयायी मतलब फॉलोअर्स कौन थे।
अंग्रेज़ों से जीतने के लिए नेतृत्व और संगठन ज़रूरी था। मतलब अगर हमें अंग्रेज़ों से जीतना था तो किसी का नेतृत्व मतलब कोई एक ऐसा इंसान चाहिए था जो हमें दिशा दिखा सके कि हमें कैसे काम करना है, और एक संगठन ज़रूरी था। संगठन मतलब ग्रुप। जब तक हम एक ग्रुप नहीं बनाएँगे, एकजुट नहीं होंगे, तब तक हम अंग्रेज़ों से नहीं लड़ सकते थे। जिसके लिए विद्रोहियों ने कई बार ऐसे लोगों की शरण ली जो अंग्रेज़ों से पहले नेताओं की भूमिका निभाते थे। अब क्योंकि ये प्लानिंग कर कौन रहा था? सिपाही कर रहे थे। तो सिपाहियों ने क्या करा? विद्रोहियों ने क्या करा? ऐसे लोगों से शरण ली, ऐसे लोगों से मदद मांगी जो अंग्रेज़ों से पहले भी जो नेताओं की भूमिका जो लोग निभा चुके थे, ऐसे लोगों की शरण जो थी वो इन विद्रोहियों ने ली ताकि इनका जो विद्रोह है वो और स्ट्रांग हो सके और इनको एक नेतृत्व मिल सके, एक दिशा मिल सके कि किस तरीके से ये अंग्रेज़ों से अपने देश को आज़ादी दिला सकते हैं। इनमें से कुछ नेताओं के नाम जो आपको थोड़े बहुत याद रखने हैं। सबसे पहले कि दिल्ली में कौन सा नेता था? बहादुर शाह ज़फ़र, जिसकी इन लोगों ने आज इनसे आशीर्वाद मांगा था और बोला था कि जो इनका आशीर्वाद है उससे इनके विद्रोह को एक तरीके से एक नेतृत्व मिल जाएगा। दूसरा, कानपुर में पेशवा बाजीराव के उत्तराधिकारी नाना साहेब। बिहार में आरा आरा जगह का नाम है, जहाँ का जो स्थानीय जमींदार था कुंवर सिंह, उनकी शरण मांगी इन लोगों ने। उसके बाद अवध में नवाब वाजिद अली शाह की इन लोगों ने मदद मांगी और लखनऊ में बिरजिस कद्र की जो नेतृत्व था, इन लोगों ने उसका नेतृत्व मांगा कि ये सभी लोग वो थे जो अंग्रेज़ों से पहले नेताओं की भूमिका मतलब इससे पहले अंग्रेज़ों के टाइम से भी पहले ये नेताओं की भूमिका जो थे वो निभा चुके थे हमारे देश में। नेक्स्ट टॉपिक आपका आता है अफवाहें और भविष्यवाणी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसमें से आपका एक ना एक क्वेश्चन पेपर में ज़रूर आता है। इस समय तरह तरह की अफवाहें और भविष्यवाणियों के ज़रिए लोगों को उकसाया जा रहा था कि मतलब अलग अलग तरह की भविष्यवाणियाँ की जा रही थी इस टाइम पे और अफवाहें जो थी वो फैलाई जा रही थी ताकि जो लोग हैं वो लोगों को उकसाया जा सके, लोग भड़क जाएँ और विद्रोह में शामिल हो जाएँ। सिपाहियों ने एनफील्ड राइफल के उन कारतूसों का विरोध किया जिसके इस्तेमाल करने से पहले उन्हें मुँह से खींचना पड़ता था। मतलब एनफील्ड राइफल जो थी, एक राइफल का नाम है, इसको सिपाहियों ने इसका विरोध करा। क्यों करा? क्योंकि इस कारतूस जो ये जो ये राइफल थी ना, इसको मुँह से खींचना पड़ता था। मतलब चलाने से पहले जो भी इसका नॉक होता है या फिर जो भी इसकी चीज़ होती है, उसको मुँह से खींचना पड़ता था। अब ये करने का, ऐसा मना करने का उनका रीज़न क्या था कि इसमें अफवाह फैली हुई थी कि जो ये मुँह से खींचते हैं ना, इस पर सुअर और गाय की चर्बी का लेप लगा हुआ था कि मतलब अंग्रेज़ों ने हिंदुओं का और मुसलमानों का दोनों का ही धर्म भ्रष्ट करने के लिए, धर्म खराब करने के लिए इन कारतूसों का जो ये राइफल है, इनके कारतूस पर सुअर और गाय की चर्बी का लेप लगा दिया है, जिसकी वजह से अगर ये इस्तेमाल करेंगे तो इनका धर्म खराब हो जाएगा या फिर धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। तो इसी वजह से इन लोगों ने क्या करा, एनफील्ड राइफल चलाने से मना कर दी। तो ये आपकी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट अफवाह है जो उस टाइम पर फैली थी।
उसके बाद आता है आपका अफवाह का स्रोत, कि मतलब अगर अफवाह फैली है तो कहीं ना कहीं उसका स्रोत होगा, किसी ना किसी जगह से वो स्टार्ट हुई होगी तभी इतनी बड़ी बात फैल गई है। तो स्रोत क्या था एक तरीके से वो देखते हैं। राइफल इंस्ट्रक्शन में जो ये डिपो था, डिपो एक तरीके से जहाँ पर ये चीज़ रखी जाती हैं, कि एक कैप्टन ने अपनी रिपोर्ट में लिखा था कि दमदम स्थित शस्त्रागार में काम करने वाले एक निजी जाति के खलासी ने जनवरी 1985 में एक ब्राह्मण सिपाही से पानी पिलाने को कहा। मतलब जो ब्राह्मण सिपाही था, इससे एक नीची जाति का जो एक खाल, खलासी था मतलब काम करने वाला इंसान कह सकते हो आप, उसने क्या करा, इस ब्राह्मण सिपाही से कहा कि तुम मुझे पानी पिला दो। ब्राह्मण सिपाही ने यह कहकर अपने लोटे से पानी पिलाने से मना कर दिया कि नीची जाति का छूने से लोटा जो है वो अपवित्र हो जाएगा, क्योंकि ब्राह्मण लोग जो है वो ऊंचे नीचे जाति में काफ़ी मानते हैं। तो उसने क्या करा, इस खलासी को पानी देने से मना कर दिया। क्यों? क्योंकि उसका लोटा जो है वो उसके छूने से अपवित्र हो जाता। तो इस रिपोर्ट के अनुसार इस खलासी ने, मतलब जो मजदूर था, उसने क्या करा, ये जवाब दिया कि जल्दी ही तुम्हारी जाति भी भ्रष्ट होने वाली है, क्योंकि अब तुम्हें गाय और सुअर की चर्बी में लगे कारतूस को मुँह से खींचना पड़ेगा। जब उसने पानी नहीं पिलाया तो खलासी जो था, मजदूर मजदूर जो था, उसको गुस्सा आ गया और उसने गुस्से में इनको ये बात बोल दी, तुम्हें जो ब्राह्मण होने का इतना घमंड है ना, तुम्हारा ये घमंड जल्दी टूट जाएगा। क्यों? क्योंकि जो तुम ये कारतूस चला रहे हो, जो तुम्हें राइफल चला रहे हो ना, इस पर सुअर और गाय की चर्बी का लेप लगा हुआ है, जब तुम इसे मुँह से खींचोगे तो तुम्हारा धर्म अपने आप ही भ्रष्ट हो जाएगा और तुम अपवित्र हो जाओगे। तो एक तरीके का स्रोत था जो कहाँ से मिला, एक कैप्टन की रिपोर्ट से मिला। उसने अपनी रिपोर्ट में बात लिखी हुई थी कि इस जगह से ये अफवाह जो थी वो फैलनी शुरू हुई थी, किसी को नहीं पता कि ये अफवाह सच थी या फिर झूठ थी, बस एक बात थी जो फैल गई। उसके बाद दूसरी अफवाह आपकी ये थी कि अंग्रेज सरकार ने हिंदू मुसलमान जाति और धर्म को नष्ट करने के लिए एक साजिश रची है। कि मतलब जो अंग्रेज थे, क्योंकि उन्होंने देखा कि हिंदू मुसलमान एक हो रहे हैं, इनकी एकता की वजह से क्या हो रहा है, विरोध और ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। तो इन्होंने क्या करा कि इनकी जाति को नष्ट करने के लिए एक साजिश रची। अंग्रेजों ने बाजार में मिलने वाले आटे में गाय और सुअर की हड्डियों का चूरा मिलवा दिया। मतलब जो भी आटा बाजार में मिलता है उसमें उसने क्या करा, गाय और सुअर की हड्डियों का चूरा मिलवा दिया। इस अफवाह के बाद शहर और छावनियों के सिपाहियों और आम लोगों ने आटे को छूने से भी मना कर दिया। इससे हुआ क्या, जो भी लोग थे सबने क्या करा, आटे को छूने से मना कर दिया क्योंकि उनका धर्म उससे भ्रष्ट हो जाता। उसके बाद आती है आपकी तीसरी अफवाह। तो एक अफवाह यह भी थी कि जो प्लासी की जंग नाइनटीन सॉरी 1757 के 100 साल बाद देश आज़ाद हो जाएगा, मतलब 23 जून 1857 जो था उसमें अंग्रेजी शासन जो था वो खत्म हो जाएगा। जो प्लासी का जंग था, जो प्लासी की युद्ध था, वो 1757 में हुआ था।
इस टाइम पर एक भविष्यवाणी करी गई, अफवाह भी थी, एक तरीके से भविष्यवाणी भी थी कि इसके सौ साल बाद मतलब 1857 तक जो भारत है वो अंग्रेज़ों से आज़ाद हो जाएगा और जो अंग्रेज़ है वो अंग्रेज़ी शासन जो है वो यहाँ पर ख़त्म हो जाएगा। तो ये एक तरीके से भविष्यवाणी जो थी वो करी गई थी। इसको हम अफवाह भी कह सकते हैं और भविष्यवाणी भी कह सकते हैं। उत्तर भारत के विभिन्न गाँवों में रोटी बांटने की रिपोर्ट आ रही थी। मतलब जो उत्तर भारत है, ईस्ट साइड का जो भारत है, उसमें एक एक अफवाह फैली, एक तरीके से रिपोर्ट आई कि जिसमें रोटी बांटने की जो खबर थी वो फैल गई। अब ये रोटी बांटने की खबर क्या थी कि ऐसा बताया जा रहा था कि रात में एक आदमी जो है वो गाँव में चौकीदार को एक रोटी और पाँच और रोटी बनाकर अगले गाँव में पहुँचाने का निर्देश देता है। मतलब एक आदमी आता है, वो चौकीदार को एक रोटी देता है और बोलता है, ऐसी ही पाँच और रोटियाँ बनाओ और अगले गाँव में पहुँचा दो। अब वो ऐसा क्यों करता है या ऐसा क्यों कहता है वो किसी को भी नहीं पता था। बस उसने इतना, लोगों को इतना पता है कि हाँ उसने ये बोला है कि पाँच रोटियाँ बनाकर अगले गाँव में बेच दो। किसी को ये भी नहीं पता कि ये बात सच भी है कि कोई अपने आप ही मनगढ़ंत कहानियाँ बना रहा है। रोटी बांटने का मतलब और मकसद उस समय भी स्पष्ट नहीं था और आज भी स्पष्ट नहीं है। लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि लोग इसे आने वाली उथल पुथल का संकेत मान रहे थे। अब कोई भी अगर ऐसा कुछ माहौल चल रहा है विद्रोह का, लड़ाई झगड़े का, उस टाइम पर छोटी छोटी चीज़ जो होती है ना, वो भी आपको एक बड़ी उथल पुथल का संकेत देने लग जाती है, चाहे वो हो या ना हो। तो सेम चीज़ यहाँ पर हुई कि जो वो इंसान रोटी बांट रहा था उसको क्या माना गया, एक तरीके से संकेत माना गया एक बड़ी उथल पुथल का। तो लोगों ने क्या करा, इसको भी एक अफवाह का जो था वो नाम दे दिया। तो आज के वीडियो में इतने ही टॉपिक्स हैं, जो बाकी के थोड़े बहुत टॉपिक्स बच गए हैं उनको हम सेकंड पार्ट में कंटिन्यू करेंगे। होप आपको ये टॉपिक्स जो है वो समझ में आ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें and don't forget to subscribe my YouTube channel. Hope you like the video and all the best for your exams.